हम चारों तरफ से पाप के स्वभाव से घिरे हुए हैं। जब से आदम और हवा ने पाप किया, तब से इस दुनिया में पाप का सिलसिला, पाप का स्वभाव चलता रहा और चलता रहेगा। देखा जाए तो हम सब एक तरह से बेड़ियों से जकड़े हुए हैं और जो चेन है, पाप के जो चेन है, उससे हम जकड़े हुए हैं। और इससे छुटकारा कैसे मिलेगा? हमारे चारों तरफ क्या है? हाहाकार मचा हुआ है। आतंकवाद, भ्रष्टाचार, धोखा, झूठ, तलाक, स्वार्थीपन, अश्लीलता, मतलब आप नाम लीजिए और वो पाप का स्वभाव प्रकट हो जाता है। ये हमारे सबके जीवन में कहीं ना कहीं किसी रूप में चला आता है। अगर आप कुछ सच भी करना मांगते हैं, ठीक काम करना मांगते हैं, तो समाज हमें करने नहीं देता है, क्योंकि उसके ब्लड में, उसके खून में पाप का स्वभाव है। मानव के खून में पाप का स्वभाव पाया जाता है। अब प्रश्न ये उठता है कि इसको हम ये इसको हम कैसे निकालें, कैसे इस बेड़ियों को तोड़ें, कैसे इस पाप के बंधन को तोड़ें। एक बार प्रभु यीशु मसीह ने इसी के बारे में ये बात कही थी। यीशु ने उनको उत्तर दिया, मैं पढ़ रहा हूँ यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसका आठ अध्याय और चौंतीस पद। यीशु ने उनको उत्तर दिया, मैं तुमसे सच सच कहता हूँ कि जो कोई पाप करता है वह पाप का दास है। तो हम देख सकते हैं यहाँ पर कि प्रभु यीशु मसीह की जो वाणी है, जो सत्यवाणी है, वो बहुत साफ रीति से कह रही है कि किस प्रकार से हम पाप में जकड़े हुए हैं। माँ बाप आ, के विरोध में बच्चे चले जाते हैं कभी-कभी। मैं नहीं बोल रहा हूँ कि हर समय ऐसा होता है, लेकिन ज़्यादातर आपने देखा होगा ज़मीन के पीछे लोग मर मिटने के लिए तैयार हैं। ज़मीन के पीछे भाई भाई का नहीं होता कभी-कभी, है कि नहीं? आप जानते हैं कितने बैड न्यूज़ हमारे चारों तरफ है, ऐसे समाचार जो हमें निराश कर देते हैं। यार हम कौन सी दुनिया में रहते हैं, यहाँ कोई एक दूसरे की सहायता करने की तो छोड़, सब अपने में ही लगा हुआ है, सब धन जुटाने में लगे हुए। प्रॉब्लम यह है कि क्या वो धन हम अपने साथ ले जाएंगे?
आप जानते हैं कि इसका उत्तर बिल्कुल नहीं, हम कुछ अपने साथ नहीं ले जाएँगे जब हम इस दुनिया से जाएँगे। हम कोई भी अपना खून, अपना जो नाखून है, अपना जो बाल है, वो भी नहीं ले पाएँगे, क्योंकि सब यहीं का यहीं धरा रह जाएगा। तो प्रश्न ही उठता है कि भाई इस प्रकार के पापी स्वभाव से हमें कौन छुटकारा देगा, कौन हमारी सहायता करेगा? हम पाप के बंधन में बंधे हुए हैं। आप अच्छी तरह से जानते हैं कि आ, किसी को कभी कोई गलत नहीं सिखाता है। ये जन्म से ही हमारे डीएनए में, हमारे स्वभाव में पाप का स्वभाव आ जाता है। बाइबल के लिखने वाला दाऊद कहता है कि मैं पाप के साथ माता के गर्भ में पड़ा, और जब वो इस दुनिया में आता है तो वो पापी स्वभाव को दर्शाता है। जी हाँ, मेरा, मेरे साथ भी ऐसा ही है, आपके साथ भी, पूरी दुनिया के साथ है। पूरी दुनिया इस पाप के बंधन में जकड़ी हुई है। अगर कोई सत्य बताना भी माँगता है तो लोग उसका विरोध करते हैं। 2000 वर्ष पूर्व प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में आए और उन्होंने एक बात कही जो बहुत लोग उसका तिरस्कार करते हैं। बल्कि जब वो पिलातुस के सामने थे, लोगों ने जब उसको पकड़वाया तो पिलातुस ने भी यही प्रश्न पूछा यीशु मसीह से। एक बार पिलातुस ने भी प्रभु यीशु मसीह से पूछा, जब वो सामने खड़े थे उसके, पिलातुस के सामने, जब प्रभु यीशु मसीह ने कहा मैं सत्य की गवाही देने आया, तो पिलातुस ने पूछा सत्य क्या है? आजकल लोग इसी के पीछे पड़े हुए हैं कि भाई सत्य क्या है। चलिए आज हम देख लेते हैं सत्य क्या है। प्रभु यीशु मसीह ने अपने मिनिस्ट्री के दौरान, अपने सेवकाई के दौरान कुछ बातें कही जो मैं आपके सामने पढ़ने की कोशिश करूँगा। यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका आठ अध्याय इकतीस और बत्तीस पद। यूहन्ना आठ इकतीस और बत्तीस पद। तब यीशु ने उन यहूदियों से जिन्होंने उस पर विश्वास किया था कहा, यदि तुम मेरे वचन में बने रहोगे तो सचमुच मेरे चेले ठहरोगे और सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। सुनिए, और सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें क्या करेगा? स्वतंत्र करेगा। किन बातों से स्वतंत्र करेगा? ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो स्लाइड, जो पिक्चर आपके सामने है, ये बेड़ियों से जुड़ा हुआ व्यक्ति किस प्रकार वो पाप से आज़ाद हुआ।
वो पाप की बेड़ियों से, पाप के बंधन से, पाप के दासत्व से वो आज़ाद हुआ। वो कैसे हुआ? क्योंकि अगर आप बीच में देखें, इन बेड़ियों के बीच में, इन चेन्स के बीच में, वो है सत्य सत्य सत्य। और सत्य क्या है? सत्य एक परिभाषित स्टेटमेंट नहीं है। सत्य प्रभु यीशु मसीह है। जी हाँ <clears throat> सत्य कौन है? प्रभु यीशु मसीह है। और वही ये बात कहता है यूहन्ना रचित सुसमाचार और उसका चौदह अध्याय और उसका छह पद। यूहन्ना उसका चौदह अध्याय उसका छह पद मैं आपके लिए पढ़ देता हूँ। चलिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है उसको देख लेते हैं। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ, यीशु ने कहा, <clears throat> यीशु ने उससे कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता। आपने सुना, यीशु ने कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता। अब <clears throat> जैसे कि यहां पर हम देखते हैं कि यीशु मसीह सत्य की गवाही देने इस दुनिया में आए 2000 वर्ष पूर्व, और फिर गवाही कैसे दिया उन्होंने? गवाही ऐसे दिया, न सिर्फ बोल करके कि मैं सत्य हूं, उन्होंने अपनी जान दे करके बताया कि मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूं, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुंच सकता। अब जैसे कि मैंने आरंभ में आपसे कहा कि हम सब क्या हैं? पाप से ग्रसित हैं। हम पाप की बेड़ियों में जकड़ से गए हैं। हम पाप के दासत्व में रहते हैं। ये दुनिया, पूरी दुनिया का यही हाल है। आप कहीं भी क्यों ना हो, किसी भी जाति के क्यों ना हो, धनी या गरीब, ऊंचा नीचा कोई भी क्यों ना, मानव जाति पाप से ग्रसित है। और उसी पाप के दासत्व से छुड़ाने के लिए हमारे प्रभु यीशु मसीह 2000 वर्ष पूर्व इस दुनिया में आए। और जैसे कि भविष्यवाणी में लिखा गया है, मैं वो भविष्यवाणी आपके लिए पढ़ देता हूं कि यीशु मसीह का आना और उसका बलिदान होना और लोगों को उनके पाप के दासत्व से छुड़ाना, ये उसका अहम कार्य था। और ये भविष्यवाणी भी की गई इसके बारे में, मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। यशायाह उसका इकसठ अध्याय, यशायाह उसका इकसठ अध्याय और उसका पहला पद। <clears throat> सुनिए क्या लिखा हुआ है। बहुत इंटरेस्टिंग बात यहां पर लिखी हुई है सत्य के बारे में, प्रभु यीशु मसीह के बारे में। प्रभु यहोवा का आत्मा मुझ पर है, क्योंकि यहोवा ने सुसमाचार सुनाने के लिए मेरा अभिषेक किया और मुझे इसलिए भेजा कि खेदित मन के लोगों को शांति दूँ, कि बंदियों के लिए स्वतंत्रता का और कैदियों के लिए छुटकारे का प्रचार करूँ। आपने देखा यहाँ पर, बंदियों के लिए स्वतंत्रता का और कैदियों के लिए छुटकारे का प्रचार करूँ। <clears throat> आपने देखा होगा कि हर एक शहर में एक जेल होता है। जो बड़े बड़े शहर होते हैं, वहाँ पर मुख्य जेल होता है, जहाँ पर सब कैदियों को रखा जाता है। कई जेल छोटे होते हैं और कई जेल बहुत बड़े होते हैं। अब वो हर एक जेल की अपनी अपनी कथा है कि कैसे रखते हैं, क्या रखते हैं। कुछ जेल तो बहुत ही भयंकर होते हैं। बिल्कुल 24 घंटे एक अंधेरे कमरे में या थोड़ी सी रोशनी होगी उस कमरे में उसको रखते हैं और वो वहाँ से छूटना माँगता है, लेकिन कैसे छूटेगा? कोई नहीं उसको छोड़ने वाला है, क्योंकि भाई उसको जेल का जो सेंटेंस है, जो भी उसने गलत कार्य किया होगा, उसकी वजह से वहाँ उसको लाया होगा। और <clears throat> जब उस छः सात साल, दस साल, पंद्रह साल जब पूरे हो जाते हैं और जब वो जेल से बाहर निकलता है तो आप उससे पूछिए कि कितनी खुशी उसको होती होगी जब वो कैदी जेल से छूट जाता है। ठीक उसी प्रकार से परमेश्वर पिता ने अपने पुत्र को हमारे लिए इसलिए भेजा कि हमें पाप के कैद से छुड़ाए, पाप के दासत्व से छुड़ाए, पाप के स्वभाव से छुड़ाए। और ये पाप का स्वभाव हमारे सबके जीवनों में बचपन से है, हमारे स्वभाव हमारे डीएनए में पाया जाता है। और यही गुड न्यूज़ है, यही शुभ संदेश आज मैं आपके सामने बताना माँगता हूँ कि प्रभु यीशु मसीह इस दुनिया में आए कि वो आपके लिए और मेरे लिए बलिदान दे। अब जैसे मैंने आपसे जेल के बारे में कहा, अगर कोई व्यक्ति आता है, बोलता है भाई साहब आप इस व्यक्ति को छोड़ दो, इस व्यक्ति का जेल का जो भी है वो मैं सहूँगा, <clears throat> इसकी जगह मैं इस काल कोठरी में बंद रहूँगा, <clears throat> और अगर वो छोड़ देता है तो कितनी खुशी की बात होगी। ठीक उसी प्रकार से प्रभु यीशु मसीह ने हमारे पापों के बदले में अपना बलिदान किया और क्रूस पर चढ़ गए <clears throat> और वहाँ पर क्रूस में चढ़ने के बाद वो मारे गए, बलिदान हुए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। मुझे माफ़ करना, आज मेरा गला थोड़ा सा ख़राब है तो बीच बीच में थोड़ा सा मैं अपने गले को साफ़ कर रहा हूँ, प्लीज़ थोड़ा सा मुझे माफ़ करें इसके बारे में। लेकिन मैं कंटिन्यू ये करना माँगता हूँ कि परमेश्वर हमें पाप के बेड़ियों से, पाप के बंधनों से, पाप के दासत्व से छुड़ाने आया और यही सत्य है, यही सत्य है। और जैसा प्रभु ने, प्रभु यीशु मसीह ने कहा अपने लोगों से, तुम सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें क्या करेगा? स्वतंत्र करेगा, आज़ाद करेगा, छुड़ाएगा। लेकिन भाई ये आपके ऊपर है, मेरे ऊपर है कि हम कैसे उस सत्य को ग्रहण करते हैं। अब प्रभु यीशु मसीह ने तो अपनी जल, जान दे दी, बलिदान दे दी, क्या हम इस सत्य को ग्रहण करते हैं? अगर हम नहीं करेंगे तो हम वैसे पाप में मर जाएँगे और हमारा जो अंत होगा वो नरक में जाएगा। लेकिन लेकिन अगर हम इस सत्य को ग्रहण करते हैं, प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में आने देते हैं, प्रभु यीशु मसीह को हम अंगीकार करते हैं, अपने पापों से माफी मांगते हैं और पश्चाताप करके उस पर विश्वास करते हैं, तो मैं सत्य को जानूँगा, आप सत्य को जानेंगे। यही मतलब है प्रभु यीशु मसीह के कहने का कि जब तुम सत्य को जानोगे, अर्थात मुझे जानोगे, तो आप अपने पाप के बेड़ियों से स्वतंत्र हो जाएँगे। अब जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ये व्यक्ति बहुत खुश है, इस चित्र में जो आपके यहाँ पर है कि उसकी बेड़ियाँ टूट गई हैं, उसका जो हाथ में जो बेड़ियों से बंधा हुआ था, चेन से बंधा हुआ था, वो टूट गया। क्यों? क्योंकि उसने सत्य को पहचाना, उसने सत्य को पहचाना। तो ये बहुत जरूरी है, न सिर्फ सत्य को पहचानना है, उस पर चलना है। अब जैसे कि अगर आपसे आ, कोई कहता है, अगर आप बीमार हैं और आप डॉक्टर के पास जाते हैं और डॉक्टर से कहते हैं, डॉक्टर साहब ये मुझे बीमारी है, और डॉक्टर आपको सब चेक करके बोलता है, भाई ऐसा करो, ये गोलियाँ मैं आपको दे रहा हूँ, दिन में तीन बार गर्म पानी से ले लेना और दो तीन हफ्ते के बाद फिर आना और फिर मुझे दिखाना। अब आप घर जाते हैं, आप उसके बारे में आ, कुछ नहीं करते उस दवाई के बारे में। बोलते भाई मैं अच्छे डॉक्टर के पास गया, अब दवाई की क्या बात है, उसने देख लिया, अब मैं ये पुड़िया नहीं लेता हूँ। क्या आप ठीक होंगे? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं होंगे। आपको वो पुड़िया या वो गोली लेनी पड़ेगी जैसा कि डॉक्टर ने कहा, और तब आप ठीक होंगे। ठीक उसी प्रकार से सिर्फ हमें प्रभु यीशु मसीह के बारे में सुनना ही काफी <clears throat> नहीं है, और हम <clears throat> पाप के बंधन में बंधे रहेंगे। हम सिर्फ़ सुनेंगे और उसके बारे में कुछ नहीं करेंगे तो कोई फ़ायदा नहीं। अगर मैं किसी से पूछूँ, भाई साहब, ये रास्ता कहाँ जाता है? भाई ये फलाने फलाने जाता है है ना? और अगर मैं उस पर न चलूँ तो क्या मैं अपने गंतव्य स्थानों पर पहुँच जाऊँगा? बिल्कुल भी नहीं। तो उसी प्रकार से प्रभु यीशु मसीह जब आए तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने सत्य की गवाही दी और उन्होंने कहा कि सत्य की गवाही ये है कि मैं इस दुनिया में आया ताकि मैं पाप के लिए अपना बलिदान दूँ। हालाँकि उन्होंने पाप नहीं किया, वो निर्दोष थे, उनमें कोई पाप नहीं था, वो पवित्र थे। अरे भाई, पापी तो हम लोग हैं, हैं हम लोग दोषी लोग हैं, मानव जाति। लेकिन परमेश्वर का प्रेम देखिए इसमें कि उन्होंने प्रेम के द्वारा कहा, मैं इनकी जगह जाता हूँ, मैं इनके लिए बलिदान होता हूँ, क्योंकि लिखा हुआ है पाप की मजदूरी क्या है? मृत्यु, मौत है, सिर्फ़ मौत है। अब हमें इससे कौन छुड़ाएगा भाई? कौन छुड़ाएगा? ये प्रभु यीशु मसीह का प्रेम और उसका अनुग्रह है कि वो <clears throat> आए और उन्होंने अपनी जान, अपना बलिदान क्रूस पर दिया और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठे। और इसीलिए मैंने जैसे आपके सामने पढ़ा था, यूहन्ना उसका चौदह अध्याय और उसका छह पद, क्या लिखा हुआ है? वहाँ पर लिखा हुआ है कि यीशु ने उनसे कहा, मार्ग, सत्य और जीवन मैं ही हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई पिता के पास नहीं पहुँच सकता। और ये वचन सौ प्रतिशत सत्य है। अब इस पर आप अमल करें, माने नहीं माने, भाई ये तो आपका अपना चॉइस है। हुँ? लेकिन अगर आप इस सत्य को मानेंगे, प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में आने देंगे और <clears throat> उसके बलिदान को स्वीकार करेंगे, उस पर प्रभु यीशु मसीह पर पूर्ण दिल से, पूरे व्यक्तित्व से उस पर विश्वास करेंगे, तो भाई कितनी खुशी की बात होगी। आपके पाप की बेड़ियाँ टूट जाएँगी, आप पाप से स्वतंत्र हो जाएँगे और प्रभु यीशु मसीह के बेटे और बेटियाँ बन जाएँगे। और मौत के बाद क्या होगा? हमें अनंत जीवन मिलेगा। कितनी खुशी की बात है, क्योंकि हम पाप से हमारा छुटकारा हो गया। प्रभु यीशु मसीह ने हमें आज़ाद कर दिया। जैसा कि ये व्यक्ति के बंधन जो बेड़ियाँ हैं वो टूट गए, उसी प्रकार से हमारे साथ भी होता। मैंने भी अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को, जब मैं बहुत छोटा था, छोटा का मतलब जब मैं टीन एज में था, सत्रह अठारह साल आ, का एज का होऊँगा मैं, तब मैंने अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को दिया। और आज मैं उसके बारे में दूसरों को बताता हूँ। भाई देखिए मुझे दूसरों को तो बताना है, ये गुड न्यूज़ है, शुभ शुभ संदेश है, आ, सत्य का मार्ग है, और जैसा मैं उस सत्य के मार्ग में चल रहा हूँ, प्रभु यीशु मसीह के पीछे चल रहा हूँ, उसी प्रकार से मेरा और आपका कर्तव्य होता है, आपका भी होता है कि आप भी प्रभु यीशु मसीह के पीछे चले और उस पाप के बंधन से छुटकारा मिले। मैं आपके लिए फिर से वो पद पढ़ देता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट पद है, यूहन्ना उसका आठ अध्याय इकतीस और बत्तीस पद। यूहन्ना आठ इकतीस और बत्तीस पद क्या लिखा हुआ है? तब यीशु ने उन यहूदियों से <clears throat> जिन्होंने उस पर विश्वास किया था कहा, यदि तुम मेरे वचन में बने रहोगे, सिर्फ एक बार नहीं, एक दिन रोज हम यीशु मसीह के वचन में बने रहेंगे और तो सचमुच मेरे चेले ठहरोगे और सत्य को जानोगे और सत्य तुम्हें स्वतंत्र करेगा। तो <clears throat> हमें रोज परमेश्वर के वचन को पढ़ना है, परमेश्वर की आत्मा में नियंत्रित होना है, हमारा व्यवहार, हमारा विचार, हमारा मानसिकता, सब कुछ पवित्र आत्मा के द्वारा पवित्रता में चलता रहे, तभी तो बात बनती है ना। तो आइए, जैसा कि हमने शुरुआत में कहा, कैसे मैं पाप से आज़ाद हूं, हैं? सत्य से हम पाप से आज़ाद हो सकते हैं और वो सत्य है प्रभु यीशु मसीह। आइए हम अपने पाप के बंधन को यीशु मसीह के बलिदान के द्वारा जो उसने किया तोड़े और एक अनंत नया जीवन प्रभु की महिमा के लिए बिताएं। परमेश्वर हमारी इसमें अगुवाई करे।